हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे मध्यप्रदेश सामान्य ज्ञान के बारे में। तो इसमें हम लोगों ने 13 चैप्टर अभी तक खत्म कर चुके हैं। 13वां आपका चैप्टर था वन संपदा एवं वन्य जीव। इसमें बात करने वाले हैं राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य। याद रखिए, आपके जितने भी एमपी से संबंधित चैप्टर खत्म होते जा रहे हैं वो सभी मध्यप्रदेश सामान्य ज्ञान के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची है उसी में डले हुए हैं। ठीक है, वहाँ जाकर देखते रहिए। तो बात करते हैं राष्ट्रीय उद्यान। मध्यप्रदेश में 11 राष्ट्रीय उद्यान, 28 अभ्यारण्य, इसमें से 6 टाइगर रिजर्व, 2 खरमोर अभ्यारण्य, 2 सोन चिड़िया अभ्यारण्य, 3 घड़ियाल अभ्यारण्य है, 2 राष्ट्रीय उद्यान जीवाश्म संरक्षण हेतु स्थापित किए गए। इसके अलावा 4 अभ्यारण्य प्रस्तावित हैं। ठीक है, देश में सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य मध्यप्रदेश में ही हैं। ठीक है, वन्य प्राणी संरक्षण के लिए कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में प्रशिक्षण की व्यवस्था है। विश्व का पहला गौ अभ्यारण्य प्रदेश के आगर मालवा जिले के सुसनेर क्षेत्र में स्थापित है। याद रखना, विश्व का पहला गौ अभ्यारण्य प्रदेश के आगर मालवा जिले के सुसनेर क्षेत्र में स्थापित है। मध्यप्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य नौरादेही आपका यह है सागर में, यह 1194.67 वर्ग किलोमीटर। और सबसे छोटा अभ्यारण्य आपका रालामंडल इंदौर में है, 5 वर्ग किलोमीटर। ठीक, सरदारपुर धार एवं सैलाना रतलाम में खरमोर पक्षी के संरक्षण के लिए है। करेरा शिवपुरी और घाटी गांव ग्वालियर अभ्यारण्य में लुप्त प्राय सोन चिड़िया का संरक्षण किया जा रहा है। चंबल के मुरैना और कैन छतरपुर सोन शहडोल सीधी में अभ्यारण्य में घड़ियाल पाए जाते हैं। ठीक है, याद रखना। आगे बात करते हैं पालपुर कुनो शिवपुर अभ्यारण्य में गिरी उद्यान गुजरात से एशियाई शेरों को, बब्बर शेरों को स्थानांतरित करने का प्रस्ताव है। मध्यप्रदेश को टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है। ठीक, राज्य के राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक संख्या में पाए जाने वाला जीव चीतल है। केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्रालय द्वारा पचमढ़ी देश का 10वां और मध्यप्रदेश का पहला बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र घोषित किया गया।
अचानकमार तथा पन्ना को क्रमशः दूसरा और तीसरा जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया। प्रदेश का पहला जीवाश्म उद्यान आपका डिंडोरी तथा मंडला में है। ठीक है। प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान आपका कान्हा किसली है। ठीक है। प्रदेश के 6 राष्ट्रीय उद्यानों में कान्हा किसली, पेंच, पन्ना, बांधवगढ़, सतपुड़ा और संजय राष्ट्रीय उद्यान में प्रोजेक्ट टाइगर योजना लागू है तथा एक अभ्यारण्य रातापानी को 2012 में टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल किया गया। सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान आपका जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान डिंडोरी में है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान सफेद शेरों के लिए प्रसिद्ध है। कहाँ? यह बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, याद रखिए, सफेद शेरों के लिए प्रसिद्ध है। पन्ना स्थित अभ्यारण्य जंगली भैंसा हेतु प्रस्तावित है। प्रदेश का एकमात्र सर्प उद्यान आपका भोपाल में है। प्रदेश में प्रोजेक्ट एलिफेंट व प्रोजेक्ट हंगल भी चल रहा है। मध्य प्रदेश में अभी भी लगभग 40% वन्य प्राणी राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य से बाहर रहते हैं। दुर्लभ प्रजाति का बेडरी बारहसिंगा प्रदेश के एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कान्हा किसली में है। ठीक है। 1974 में मध्य प्रदेश के कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में अमेरिका के नेशनल पार्क सर्विसेज के सहयोग से पार्क इंटरप्रिटेशन योजना लागू की गई। मध्य प्रदेश के संजय राष्ट्रीय उद्यान का पुराना नाम डूबरी है। प्रदेश का बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान सर्वाधिक घनत्व शेरों की दृष्टि से वाला उद्यान है। यहाँ पर प्रत्येक 8 किलोमीटर पर एक शेर पाया जाता है, जो देश में सर्वाधिक है। मध्य प्रदेश के पन्ना में प्रदेश का एकमात्र रेप्टाइल पार्क है। मध्य प्रदेश में देश का कुल टाइगर संख्या के लगभग 22% टाइगर पाए जाते हैं, जो देश में सर्वाधिक हैं। मध्य प्रदेश के रीवा जिला प्रदेश का एकमात्र ऐसा जिला है जहां सफेद शेर पाए जाते हैं। ठीक। माधव राष्ट्रीय उद्यान में एक पहाड़ी के स्तर पर शिखर पर जॉर्ज कैसल क्या है, माधव राष्ट्रीय उद्यान में एक पहाड़ी के शिखर पर जॉर्ज कैसल नामक एक भव्य भवन बना हुआ है। मध्य प्रदेश का कान्हा किसली तथा बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान को जंगल गलियारा योजना के तहत जोड़ने का प्रस्ताव है। मध्य प्रदेश पैंच राष्ट्रीय उद्यान अब इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता है। ठीक है। भोपाल का वन विहार राष्ट्रीय उद्यान एक अनोखा राष्ट्रीय उद्यान है जिसे आधुनिक चिड़ियाघर के रूप में भी मान्यता प्राप्त है। रीवा जिले में टाइगर सफारी का निर्माण किया जा रहा है। सरफ उद्यान उज्जैन में भी प्रस्तावित है। ठीक है, आगे बात करते हैं हम लोग। तो रामसर समझौते के अनुसार देश की 25 आर्द्रभूमियों में से एक मध्य प्रदेश का भोज स्थल भोपाल में स्थित है। ठीक है, अब बढ़ गई हुई है। ठीक है, करंट अफेयर्स में बात की जाए कितनी हो गई, याद रखिए मार्च 2019 तक देश में 27 आर्द्रभूमियाँ थीं, लेकिन अभी 10 और बढ़ गई, टोटल 37 हो गई। ठीक है, जिनमें से एक भोज मध्य प्रदेश में भी है, 32 वर्ग किलोमीटर। ठीक है, याद रखिए भोज आर्द्रभूमि कहाँ है? मध्य प्रदेश में। ठीक है, आगे बात करते हैं भारतीय पक्षियों में सबसे छोटा पक्षी फुलचुकी मध्य प्रदेश में बहुत देखा जाता है। थिकरा पक्षी पपिया जैसे दिखने वाला शिकारी पक्षी है। यह मध्य प्रदेश में सर्वाधिक संख्या में पाया जाता है। सर्वाधिक बांस वृक्ष मध्य प्रदेश में पाया जाता है। सामाजिक वन की योजना के एक कार्यक्रम के रूप में पंचवन योजना 1976 से शुरू की गई। राज्य के 33% से कम वन वाले क्षेत्रों में यह योजना लागू की गई। वन क्षेत्र वालों रेंजरों को प्रशिक्षण बालाघाट में दिया जाता है। वनपाल एवं वन रक्षक प्रशिक्षण के 3 विद्यालय हैं, अमरकंटक में एक, शिवपुरी और लखनादौन में। ठीक है, अमरकंटक, शिवपुरी और लखनादौन। सोन चिड़िया माधव राष्ट्रीय उद्यान शिवपुरी में पाई जाती है, याद रखना। सोन चिड़िया आपकी माधव राष्ट्रीय उद्यान शिवपुरी में पाई जाती है। 1 नवंबर 1981 को वारे सिंगा को राज्य पशु घोषित किया गया था मध्य प्रदेश का। राज्य के ग्वालियर वन वृत्त से न्यूनतम राजस्व प्राप्त होता है। वन क्षेत्र के प्रति वर्ग किलोमीटर से मिलने वाला राजस्व सर्वाधिक होशंगाबाद वन वृत्त से मिलता है। इमारती लकड़ी सर्वाधिक जबलपुर वन वृत्त से प्राप्त होती है। खंडवा वन वृत्त में लकड़ी की कटाई पर प्रतिबंध है। पचमढ़ी 2009 अचानक मार मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ 2012 में। जीव मंडल आरक्षित क्षेत्र को यूनेस्को की विश्व नेटवर्क पर मान्यता प्राप्त है। पर्यावरण नियोजन एवं समन्वय संगठन इफ्को मध्य प्रदेश सोसाइटी एक्ट पंजीयन एक्ट 1973 के अंतर्गत पंजीकृत संस्था है। संगठन ने अपना कार्य 5 जून 1981 से आरंभ किया। टाइगर फाउंडेशन सोसाइटी वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत 1997 से प्रदेश के सभी टाइगर प्रोजेक्ट में टाइगर फाउंडेशन सोसाइटी की स्थापना की गई। टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत लाए गए उद्यानों की संख्या 6, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, पेंच पन्ना सतपुड़ा और संजय राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, अब बात कर लेते हैं हम लोग मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान 940 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है, सबसे बड़ा सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। 1933 में अभ्यारण्य बनाए। 1955 में कान्हा राज्य का पहला राष्ट्रीय उद्यान बना। कृष्ण मृग और बेडरी प्रजाति का बारहसिंगा यहीं पाया जाता है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में। ठीक है, के फारसान ने हाईलैंड ऑफ सेंट्रल इंडिया में हालो घाटी मंडला और ब्रांडेड ने wild animal in central India में बंजर घाटी बालाघाट का वर्णन किया है, जो दोनों ही कान्हा नेशनल पार्क में है। यह पार्क बालाघाट और मंडला में स्थित है। ठीक है, याद रखना, कान्हा किसली पार्क आपका बालाघाट और मंडला में फैला हुआ है। इस राष्ट्रीय उद्यान में हवाई पट्टी भी है। कान्हा टाइगर्स सरकारी शुभंकर हासिल करने वाला देश का पहला टाइगर रिजर्व है। शुभंकर का नाम है भूर सिंह वारासिंगा। फिर है आपका बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान ये उमरिया में 32 पहाड़ियों से घिरा है, जिसे 1968 में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा मिला। 1993 में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया। बाघों का घनत्व यहाँ सर्वाधिक है, प्रति 8 किलोमीटर में एक बाघ है। यहाँ सफ़ेद शेर गोविंदगढ़ रीवा में पाए जाते हैं। फिर बात करते हैं पेंच राष्ट्रीय उद्यान। इसकी स्थापना हुई 1983 में। विश्व Bank के साथ अभ्यारण्य संरक्षण परियोजना में शामिल है। यह छिंदवाड़ा और सिवनी जिले में फैला हुआ है। ठीक है, पेंच राष्ट्रीय उद्यान 1992 में प्रोजेक्ट टाइगर घोषित किया गया इसे। इसका क्षेत्रफल है 293 वर्ग किलोमीटर। यह राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश तथा महाराष्ट्र की सीमा पर स्थित है। ठीक है, फिर है आपका पन्ना।
पन्ना राष्ट्रीय उद्यान 1981 में इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया और 1995 में इसे प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत शामिल किया गया। इसका क्षेत्रफल 542.67 वर्ग किलोमीटर है। पन्ना अभ्यारण्य रेप्टाइल्स के लिए संरक्षित है। फिर है आपका सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। यह राष्ट्रीय उद्यान आपका होशंगाबाद जिले में है। प्रदेश का पांचवा प्रोजेक्ट टाइगर है। 1981 में राष्ट्रीय उद्यान के रूप में स्थापित हुआ था। इसका क्षेत्रफल है 585.17 वर्ग किलोमीटर। फिर है आपका संजय राष्ट्रीय उद्यान। यह राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के सीधी और छत्तीसगढ़ के कोरिया जिले में स्थित है। विभाजन के पूर्व यह सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला राष्ट्रीय उद्यान था, 1938 वर्ग किलोमीटर था। लेकिन वर्तमान मध्य प्रदेश का इसमें क्षेत्रफल 466.657 वर्ग किलोमीटर है। 1981 में से राष्ट्रीय उद्यान केंद्र सरकार ने 2008 में प्रदेश का छठवां प्रोजेक्ट टाइगर घोषित किया इसे। इसका पुराना नाम है डुबरी। ठीक है, संजय राष्ट्रीय उद्यान का पुराना नाम है डुबरी अभ्यारण्य। ठीक है, आगे बात करें, आपका है अगला माधव राष्ट्रीय उद्यान। यह राष्ट्रीय उद्यान आगरा मुंबई राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 3 पर प्रदेश के शिवपुरी जिले में है। इसे राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना 1958-59 में की गई। इसी उद्यान में जॉर्ज कैसल किला है। इसमें सांग सागर झील भी है। फिर है आपका जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान। 1983 में राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा मिला इसे। यह मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान डिंडोरी में है। इसका क्षेत्रफल है आप 0.27 वर्ग किलोमीटर। यह वनस्पति जीवाश्म को संरक्षित करता है। यह भारत के 4 जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यानों में से एक है। फिर है आपका वन विहार राष्ट्रीय उद्यान। यह झीलों के रमणीय स्थल भोपाल में स्थित है। क्षेत्रफल की दृष्टि से यह मध्य प्रदेश का दूसरा छोटा राष्ट्रीय उद्यान है। इसका क्षेत्रफल है 4.45 वर्ग किलोमीटर। इसमें मध्य प्रदेश के सभी प्राणी पाए जाते हैं। यह 1979 में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। फिर है आपका ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान। यह राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में विस्थापित है। ठीक है, ये है आपके राष्ट्रीय उद्यान। ये नाम हो गए, ये जिला है, ये क्षेत्रफल वर्ग किलोमीटर है और मुख्य वन प्राणी हैं जो पाए जाते हैं। तो कान्हा ये आपका मंडला में है, 940 वर्ग किलोमीटर है इसका क्षेत्रफल। यहाँ पाए जाते हैं बाघ, तेंदुआ, चीतल, सांभर। बांधवगढ़ ये उमरिया में है, इसका क्षेत्रफल है 448.85 वर्ग किलोमीटर। यहाँ बाघ, तेंदुआ, चीतल, सांभर पाए जाते हैं।
माधव आपका शिवपुरी में है, इसका वर्ग किलोमीटर है, इसका क्षेत्रफल है 375.22 वर्ग किलोमीटर। यहाँ तेंदुआ, सांभर, चीतल पाए जाते हैं। पन्ना है आपका, ये पन्ना छतरपुर में है, 542 वर्ग किलोमीटर लगभग है, ठीक है, लगभग मान लीजिए, वरना 542.67 वर्ग किलोमीटर। यहाँ बाघ, तेंदुआ, चीतल, सांभर, गौर पाए जाते हैं। संजय राष्ट्रीय उद्यान सीधी में है, इसका वर्ग क्षेत्रफल है 466 वर्ग किलोमीटर। बाघ, तेंदुआ, चीतल है। पैंच इंदिरा प्रियदर्शनी राष्ट्रीय उद्यान ये सिवनी और छिंदवाड़ा में 293 वर्ग किलोमीटर है इसका क्षेत्रफल। बाघ, तेंदुआ, चीतल, सांभर और गौर पाया जाता है। सतपुड़ा ये होशंगाबाद में है, 585 वर्ग किलोमीटर लगभग, ठीक है। यहाँ बाघ, तेंदुआ, सांभर, चीतल पाया जाता है। वन विहार भोपाल में 4.43 वर्ग किलोमीटर है। प्रदेश के सभी वन्य प्राणी यहाँ पाए जाते हैं। जीवाश्म ये मंडला डिडोली में 0.27 वर्ग किलोमीटर है। वनस्पति जीवाश्म इसमें डायनासोर राष्ट्र जीवाश्म उद्यान धार में है 0.897 वर्ग किलोमीटर है। डायनासोर के जीवाश्म यहाँ पाए जाते हैं। ओंकारेश्वर ये खंडवा में है, 293.56 वर्ग किलोमीटर। राज्य के सभी मुख्य वन्यजीव यहाँ पाए जाते हैं, ठीक है। बात करते हैं विशेष पशु या पक्षी हेतु अभ्यारण्य, ये प्रमुख अभ्यारण्य है, संरक्षित पशु हैं इसमें। चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य आपका ये मुरैना में है, घड़ियाल और मगर यहाँ संरक्षित हैं। सोन नदी अभ्यारण्य सीधी शहडोल में है, यहाँ घड़ियाल और मगरमच्छ आपके संरक्षित हैं। कैन नदी अभ्यारण्य छतरपुर में घड़ियाल और मगर के लिए। सैलाना अभ्यारण्य रतलाम में दूधराज पक्षी के लिए। सरदारपुर अभ्यारण्य धार में खरमोर पक्षी और दूधराज पक्षी के लिए। घाटी गांव अभ्यारण्य ग्वालियर में सोन चिड़िया के लिए। करेरा अभ्यारण्य शिवपुरी में, ये भी सोन चिड़िया के लिए। नौरादेही अभ्यारण्य नीलगाय के लिए सागर में। गांधी सागर अभ्यारण्य नीलगाय के लिए मंदसौर में, ठीक है, याद रखिए। मध्य प्रदेश में जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्रों की बात करें तो पचमढ़ी जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र 1999 में बना। अमरकंटक अचान कमार जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र 2005 में, पन्ना और पन्ना 2011 में, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग कुछ महत्वपूर्ण मध्य प्रदेश में पर्यावरण संरक्षण संस्थान, ये संगठन है, इनकी स्थापना वर्ष है, मुख्यालय है, उद्देश्य है। तो पहला है पर्यावरण नियोजन एवं समन्वय संगठन इफ्को, इसकी स्थापना हुई 5 जून 1981 को, इसका मुख्यालय भोपाल में है। पर्यावरण संबंधी शोध, शिक्षण प्रशिक्षण एवं प्रदूषण स्तर प्रदूषण पर रोक लगाना इसका कार्य है। आपदा प्रबंधन संस्थान 19 नवंबर 1987 को इसका भोपाल में मुख्यालय, इसकी स्थापना हुई थी, याद रखना 19 नवंबर 1987 को।
प्राकृतिक एवं मानव जनित आपदाओं के दुष्प्रभावों को कम करना। फिर मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड 1974 में इसकी स्थापना हुई, ये भी भोपाल में है इसका मुख्यालय। विभिन्न तरह के प्रदूषण को नियंत्रित करना इसका मुख्य कार्य है, ठीक है। ये है आपके वन्यजीव अभ्यारण्य। क्या है? वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक, याद रखिए ये है आपके वन्यजीव अभ्यारण्य। तो हम लोग इसमें बात करेंगे केवल ये कहाँ कहाँ है, नाम देखेंगे और जिला, ठीक है, बाकी आप लोग देखते रहिएगा, ठीक है। बगदरा आपका सीधी में है, बोरी आपका होशंगाबाद में है, फैन आपका मंडला में है, गांधी सागर मंदसौर में है, घाटी गांव ग्वालियर, करेरा आपका शिवपुरी, कैन घड़ियाल अभ्यारण्य छतरपुर, खेवनी देवास सीहोर, राष्ट्रीय चंबल मुरैना, नौरादेही सबसे बड़ा है, ठीक है, सागर दमोह में है, नौरादेही सबसे बड़ा है, ठीक है। आगे बात करते हैं, फिर है पचमढ़ी आपका, नौरादेही के बाद पचमढ़ी ये होशंगाबाद में है, पनपथा ये शहडोल में, कोनो पालनपुर ये शिवपुर में, पैंच ये सिवनी छिंदवाड़ा में, रातापानी ये रायसेन सीहोर में, संजय डोबरी ये सीधी में है आपका, सिंधौरी रायसेन, सोन घड़ियाल अभ्यारण्य ये सीधी शहडोल में, सरदारपुर ये धार में है आपका, सैलाना रतलाम में, राला मंडल सबसे छोटा है, याद रखना है, इंदौर में, नौरादेही सबसे बड़ा था और राला मंडल सबसे छोटा, ठीक है। ओरछा आपका टीका याद रखना है यहाँ, ओरछा जो आपका है ये पहले टीकमगढ़ जिले में आता था, लेकिन जब से निवाड़ी नया जिला बना हुआ है 52 आपका, तब से निवाड़ी में आने लगा है, तो याद रखना ओरछा अब आपका निवाड़ी में आता है, ठीक है। नरसिंहगढ़ ये राजगढ़ में है, दमोह रानी दुर्गावती अभ्यारण्य ये दमोह में है, गंगऊ पन्ना अभ्यारण्य ये पन्ना में है, केवनी ये देवास और सीहोर में है, ठीक है, याद रखिए। आगे है मंधाना मंधाता ये खंडवा में, सुरमेनिया ये खंडवा में, कालीबीत ये बैतूल, कट्ठीवाड़ा अलीराजपुर, मयूर अभ्यारण्य झाबुआ, कामधेनु गौ अभ्यारण्य आपका होगा सालरिया अगर मालवा, ठीक है, नया जिला बना हुआ था इसी में है, ठीक है। तो ये था अपना राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य से संबंधित आपका चैप्टर। आगे बात करेंगे हम लोग खनिज संपदा, खनिज संपदा के बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है।